देखो आज ना हम asthma की स्टेज के बारे में पढ़ेंगे। तो जो asthma की स्टेज होती हैं वो चार होती हैं, यानी कि Intermittent होती हैं और mild, moderate और severe. तो देखो जो asthma की स्टेज है वो कितनी है, यानी कि चार। एक तो Intermittent, mild, moderate और severe. तो कैसे पहचानेंगे कि asthma की ये Intermittent स्टेज है या mild है या moderate? तो सबसे पहले आज हम किसकी पढ़ेंगे, यानी कि Intermittent स्टेज के बारे में पढ़ेंगे। तो इसके बारे में थोड़ा सा समझने से पहले एक चीज़ देखो, जो asthma का अटैक होता है या तो दिन में आता है या रात में आता है। तो जो Intermittent स्टेज होती है इसमें क्या होता है, दिन में यानी कि एक सप्ताह में अगर दो बार अटैक आ रहा है, ठीक है, या रात में एक महीने में दो बार अटैक आ रहा है, तो किस, कौन सी स्टेज मानी जाएगी, Intermittent स्टेज मानी जाएगी। तो अटैक के दौरान क्या होता है, जैसे उसे खांसी आएगी पेशेंट के लिए बहुत ज़्यादा, ठीक, और क्या होगा, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, यानी कि जो सांस लेने की वो दर होगी शॉर्ट हो जाएगी बहुत। और अगर हम साउंड सुने स्टेथोस्कोप से लंग के, तो साउंड कैसे होंगे, वीजिंग साउंड आएगा। और टाइटनेस ऑफ द चेस्ट, यानी कि ऐसा लगेगा जो तुम्हारा चेस्ट है उसे किसी से बांध दिया गया है और पेशेंट को सांस लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी, ठीक। तो ये क्या हो गई, Intermittent स्टेज हो गई तुम्हारी। तो इसका एग्जामिनेशन कैसे करेंगे, यानी कि एक तो एग्जामिनेशन से हम पता कर सकते हैं। तो अगर पेशेंट आपके पास आया तो क्या होगा, उसकी नॉर्मल ब्रीथ होगी और नॉर्मल साउंड होगा, एकदम पूरी तरह से नॉर्मल दिखेगा। लेकिन आप उससे बोलेंगे आप तेज चल के आए थोड़ा, यानी कि जीने पे चढ़ें ऊपर नीचे या तेज तेज चलें, और उसके बाद अगर आप स्टेथोस्कोप से उसका साउंड सुनेंगे लंग्स का, तो साउंड कैसा आएगा, वीजिंग साउंड आएगा लंग्स के अंदर। और क्या कर सकते हैं हम, S P O two check कर सकते हैं पेशेंट का, तो वो कितना होगा, ये लगभग नॉर्मल ही रहेगा, लगभग 95 होता है, नॉर्मल भी इतना ही होता है। और ये फोर्सफुल एक्सपायरेटरी वॉल्यूम, ये क्या होता है, जैसे मानो तुमने एक मिनट में लंग्स में कितनी वायु ले सकते हो अधिकतम, और उसे फिर हाथ के हाथ निकालें हम तो कितनी वायु लंग्स से बाहर निकाल रहा है, तो लगभग 80% क्या है, पेशेंट अपनी वायु को बाहर निकाल देता है लंग्स से। पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट कर सकते हैं, तो ये क्या होता है, यानी कि फोर्सफुल एक्सपायरेटरी वॉल्यूम, और ये क्या है, फोर्स्ड विटाल कैपेसिटी, यानी कि एक मिनट में ली गई वायु और एक मिनट में निकाली गई वायु की मात्रा, तो ये कितना आता है, इतना, यानी कि 70% से कम आता है। नॉर्मल कितना होता है तुम्हारा, 70% से ऊपर होना चाहिए, ठीक। तो ये क्या जाता है, थोड़ा सा कम हो जाता है। अब देखो दूसरी स्टेज क्या होती है asthma की, mild स्टेज होती है। तो mild स्टेज में भी वही होगा, यानी कि जो asthma का अटैक आ रहा है तुम्हारा, अगर सप्ताह में दिन में दो बार से ज़्यादा बार आ रहा है, लेकिन लगातार, ऐसे मान लो 3 बार भी हो सकता है या 4 बार भी हो सकता है, लेकिन लगातार ना हो, जैसे मानो आज आ गया फिर कल आ गया, ऐसा नहीं होता, यानी कि आज आएगा फिर अगला दिन छोड़ के आएगा। और रात में कितनी बार अटैक आ रहा है asthma का, एक महीने में, सॉरी ये मंथ है, यानी कि 3 से 4 बार आ रहा है एक मंथ में, तो क्या होगी, mild स्टेज होगी ये। तो अटैक के दौरान क्या होगा, जैसे उसे खांसी आएगी पेशेंट के लिए, वीजिंग साउंड होंगे अगर स्टेथोस्कोप से लंग्स के साउंड सुनोगे तो, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ यानी कि जो सांस होगी वो छोड़ हो जाएगी, टाइटनेस ऑफ द चेस्ट यानी कि ऐसा लगेगा तुम्हारे जो चेस्ट है उसे किसी से बांध दिया हो, और सांस लेने में पेशेंट को बहुत ज़्यादा परेशानी होगी। तो सिम्टम्स तो वही होंगे, जैसे मान लो खांसी होगी, खांसी के साथ क्या होगा, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ होगी, इस तरह से। और क्या होगा, broken sentence, broken sentence means यानी कि वो एक पूरा सेंटेंस नहीं बोल पाएगा। जैसे बोलो वो पानी मांग रहा हो तुमसे कि मुझे पानी ला दो, तो वो इतना नहीं बोल पाएगा, उसका सेंटेंस बीच में टूट जाएगा। और हाइपोफोनिक होगा, यानी कि सांस गहरी लेगा और वायु इतनी निकाल नहीं पाएगा, यानी कि बाहर को कोशिश करेगा बहुत ज़्यादा ज़्यादा कि वायु निकल जाए, तो हाइपोफोनिक होगा। एग्जामिनेशन क्या कर सकते हैं हम इसका, जैसे फोर्स एक्सपायरेटरी वॉल्यूम देख सकते हैं, तो कितना होगा, लगभग अस्सी परसेंट होगा, यानी कि वो अस्सी परसेंट वायु को बाहर निकाल पा रहा होगा। S P O two check कर सकते हैं, तो ये कितना होगा, लगभग नाइन्टी फाइव से कम होगा, यानी कि नॉर्मल कितना होता है तुम्हारा पिचानवे, ठीक। लंग्स का अगर साउंड सुनेंगे तो बीजिंग साउंड्स आएगा पेशेंट के इसमें स्टेथोस्कोप से। और नेजल फ्लेयरिंग होगी, यानी कि जो नेजल का ये वाला एरिया होता है यानी कि फड़फड़ा रहा होगा, तो नेजल फ्लेयरिंग होगी। हार्ट रेट क्या होगी पेशेंट की, बढ़ी हुई होगी। नॉर्मल कितनी होती है, बहत्तर बार एक मिनट में धड़कता है, तो इसमें क्या होगा, माइल्ड स्टेज में क्या होगी, सौ बार से भी ज़्यादा यानी कि दिल की धड़कन बढ़ी होगी इसकी। और क्या होगा, जो रेस्पिरेटरी रेट होगी वो चौबीस से ज़्यादा बार होगी एक मिनट में, यानी कि सांस लेने की उसकी दर। वैसे कितना होता है, अठारह बार होता है एक मिनट में। इन्वेस्टिगेशन में आप एक्सरे करा सकते हैं उसका, ठीक है। तो क्या होगा, हाइपरल्यूसेंट दिखेगा तुम्हारा लंग्स। हाइपरल्यूसेंट मीन्स जैसे तुम्हारा लंग्स क्या होता है, एक्सरे में ब्लैक कलर का दिखता है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, क्योंकि वायु ज़्यादा रुकी पड़ी है तुम्हारे लंग्स के अंदर, तो क्या होगा, हाइपरल्यूसेंट हो जाएगा। और क्या होगा, दो रिब्स के बीच क्या होगा, गैप बढ़ जाएगा, यानी कि उनकी जो दूरी होगी वो बढ़ी हुई मिलेगी। और जो लंग्स का क्या होता है, ऐसे अगर आप एक्सरे कराएंगे तो इस तरह से फ्लैट आता है, ये ऐसे, इस तरह से, ऐसे, तो ये इस तरह से ना होके ऐसे होगा, इस तरह से बिल्कुल फ्लैट एक्सरे में। तो ये तुम्हारी सेकंड स्टेज हो गई। देखो asthma की हमने दो तो स्टेज पढ़ ली, दो एन की, अभी रही है मॉडरेट स्टेज पढ़ते हैं हम, ठीक। तो जो मॉडरेट स्टेज होती है तुम्हारी, इसमें जो asthma का अटैक होगा दिन में क्या होगा, डेली अटैक आएगा इसमें दिन के अंदर, ठीक है। लेकिन जो रात में होगा जो asthma का अटैक, वो सप्ताह में कितनी बार आएगा, यानी कि एक बार से ज़्यादा बार आएगा, लेकिन डेली नहीं आएगा, यानी कि एक दिन छोड़ के, ठीक है। देखो ये लिख रखा है मैंने व्हाट नॉट डेली. तो इसमें यानी कि जो asthma का जब अटैक आएगा उस टाइम क्या होगा, यानी कि खांसी उठ रही होगी पेशेंट के लिए, वीजिंग साउंड आ रहा होगा उनके लंग्स के में, अगर तुम स्टेथोस्कोप से सुनोगे। शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, यानी कि सांस जो होगा वो छोटी छोटी होगी इस तरह से। और टाइटनेस ऑफ द चेस्ट, यानी कि ऐसा लगेगा सीने को किसी ने बांध रखा है चेस्ट को। और क्या होगा, सांस लेने में बहुत ज़्यादा परेशानी होगी पेशेंट को, जैसे कफ है, डिस्निया है। एक चीज़ देखो, जैसे स्पोकन इन वर्ड, यानी कि क्या होगा इस वाली स्टेज में, यानी कि मॉडरेट स्टेज में क्या होगा, एक वर्ड तक को नहीं बोल पाएगा पेशेंट, उसमें क्या था, सेंटेंस था, यानी कि इस वाली में माइल्ड स्टेज में। एग्जामिनेशन में क्या क्या मिलेगा तुम्हें, यानी कि जो फोर्स एक्सपायरेटरी वॉल्यूम है वो कितना होगा, यानी कि साठ से सत्तर अस्सी परसेंट, यानी कि इतनी वायु निकाल पा रहा होगा पेशेंट एक मिनट में। और एस पी ओ टू अस्सी परसेंट से कम होगा।
ठीक है। तो अगर एस पी ओ टू अस्सी परसेंट से कम है तो क्या होगा, जो तुम्हारी पेरीफेरी है यानी कि हाथ पैर, वो कैसे दिखेंगे तुम्हें, नीले नीले दिखाई देंगे। जी मैंने देखो लिख रखा है, पेरीफेरल साइनोसिस दिखाई देगा। और अगर मैं लंग साउंड सुनूंगा स्टेथोस्कोप से तो वीजिंग साउंड आएंगी, ठीक। और हार्ट रेट क्या होगी, बहुत बढ़ी हुई होगी पेशेंट की, और रेस्पिरेटरी रेट वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई होगी। तो ये कितनी होगी तुम्हारी, मॉडरेट स्टेज हो गई। और इसमें एक चीज़ और मिलेगी, पल्सर पैराडॉक्सिस मिलेगा, ठीक। अब देखो severe स्टेज देखो, तो severe स्टेज में क्या होगा, जो asthma का अटैक जो दिन में आएगा वो क्या होगा, डेली जैसे ही दिन निकलेगा उसे asthma का अटैक आने लगेगा, ठीक है। लेकिन नाइट टाइम्स में क्या होगा, रात में, हाँ रात में भी क्या होगा, डेली उसे अटैक आएगा अब, यानी कि severe स्टेज में अटैक के दौरान क्या होता है, asthma का जब अटैक आता है तो खांसी उठती है उसे बहुत ज़्यादा, यानी कि और सूखी खांसी होगी, यानी कि ये ड्राई कफ होगा, ऐसा नहीं है स्पुटम आ रहा है। और क्या होगा, वीजिंग साउंड आएगा, यानी कि साई साई की आवाज़ आ रही होगी लंग्स में से। शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ होगी, यानी कि जो सांस होगी उसकी छोटी हो जाएगी। टाइटनेस ऑफ द चेस्ट, यानी कि ऐसा लगेगा चेस्ट को किसी चीज़ से बांध रखा है। और क्या होगा, सांस लेने में परेशानी होगी। एग्जामिनेशन अगर मैं करूं इसका तो जो एस पी ओ टू है वो कितना होगा, साठ से कम होगा, यानी कि तो क्या होगा, अगर ऑक्सीजन का लेवल इतना कम हो जाए तो सेंट्रल साइनोसिस होगी, जो तुम्हारी बॉडी है सामने वाला भाग उसमें भी क्या होगा, वो नीला नीला दिखने लगेगी तुम्हारी बॉडी, ठीक। जो चेस्ट साउंड है तुम्हारा वो क्या होगा, एब्सेंट होगा। अगर तुम साउंड को सुनोगे तो वीजिंग साउंड नहीं आएगा, अब तो साउंड ही एब्सेंट होगा। हार्ट रेट क्या होगी उसकी, साठ से कम हो जाएगी, नॉर्मल कितनी होती है, बहत्तर, तो यानी कि साठ मिनट, यानी कि एक मिनट में साठ से भी कम होगी तुम्हारी हार्ट रेट। रेस्पिरेटरी रेट यानी कि दस बार, यानी कि एक मिनट में दस बार से भी कम ले पा रहा होगा सांस को पेशेंट। नॉर्मल कितनी होती है तुम्हारी, अठारह होती है। बीपी क्या होगा, बहुत ज़्यादा फॉल कर जाएगा, ठीक। तो ये तुम्हारे asthma की स्टेज है, कंप्लीट हो गई, ठीक है। चार थी स्टेज, यानी कि चार स्टेज कौन सी थी तुम्हारी, mild, sorry intermittent, mild, moderate और severe, ठीक है। तो अगर देखो, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, और हाँ देखो कमेंट करके आप बता सकते हैं आपको कौन सी चीज़ पढ़नी है, तो ज़्यादातर जित-, जितने लोग बैठेंगे तो वही चीज़ हम पढ़ाएंगे, ठीक है। Thank you.